तो गाइस फाइनली काफ़ी रिक्वेस्ट के बाद आज मैं करने वाला हूँ अपना basement tour. तो पीछे आप देख रहे हो ये जगह जहाँ पे मैं रहता हूँ, नहीं ऊपर नहीं रहता, ऊपर लैंडलॉर्ड्स रहते हैं, नीचे मैं रहता हूँ। और आज आपको पूरी लोकेशन दिखाऊंगा मैं। यहाँ से आके हमारी एंट्री होती है BASEMENT की, अंदर से पूरा BASEMENT कैसा दिखता है, कितने रूम्स हैं, क्या रेंट है, और एक अच्छी न्यूज़ है और एक बैड न्यूज़ है मेरे लिए, वही मैं आपको एंड में बताऊंगा। अच्छी न्यूज़ है रेंट, जो कि मैं आपको एंड में रिवील करूँ, जो कि बहुत सही रेंट है। अगर आप नए Canada में आ रहे हो या फिर अगर आप ऑलरेडी अभी नए नए Canada में आए हो तो मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा जो कि आपको देखनी चाहिए, जो कि आपको याद में रखनी चाहिए जब आप एक BASEMENT फाइंड कर रहे हो या फिर एक रूम फाइंड कर रहे हो अपने लिए रेंट पे रहने के लिए Canada में। तो चलो जल्दी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यार नेबरहुड देख लो, कुछ इस टाइप की जगह जहाँ पे मैं रहता हूँ। मैं वैसे Surrey में रहता हूँ, जिन लोगों को नहीं पता। और ये जो है भाई घर है जहाँ पे मैं रेंट पे रहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मेन एंट्री है जहाँ पे जो है मेन जो लैंडलॉर्ड्स हैं वो रहते हैं। हमारी जो है वो साइड एंट्री है, मतलब अगर तुम देखो ये इनका गैराज का डोर है और ये जो है हमारा BASEMENT का डोर है। अब काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है कि BASEMENT का मतलब होता है कि जो रूम्स अंडरग्राउंड बने होते हैं या फिर जो ग्राउंड लेवल के नीचे होते हैं, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता। कुछ केसेस में ऐसा होता है जहाँ पे मैं पहले रहता था वो जो है हाफ अंडरग्राउंड था, लेकिन ये वाला जो है फुल्ली ग्राउंड पे है, ठीक है। ये ग्राउंड लेवल वाला है, तुम देख सकते हो, इसके लिए नीचे जाने की जरूरत नहीं है, ग्राउंड लेवल पे ही जो है BASEMENT है। तो अब चलो जल्दी से अंदर चलते हैं। तो जैसे कि मैंने तुम्हें दिखाया वो रही हमारी स्ट्रीट में, यहाँ से ऐसे अंदर आता हूँ और ये हमारा दरवाज़ा है। आज जो है ना घर पे कोई नहीं है, इसलिए मैंने सोचा कि ये बेस्ट टाइम है भाई room tour करने का और house tour करने का। तो इस दरवाजे को खोलते हैं। ओके गाइस, तो कुछ इस टाइप का जो है हमारा लिविंग एरिया है। ये BASEMENT जो है थोड़ी सी पुरानी है, ज़्यादा नई नहीं है, लेकिन हम ट्राई करते हैं कि इसको जो है मतलब परफेक्ट शेप में रखें, ठीक है। ज़्यादा ऐसे कुछ आप देखोगे कि क्लीनलीनेस जो है वो यहाँ पे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। अब आगे बढ़ने से पहले मैं ये भी बता दूं कि भाई क्लीनलीनेस जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब मैं नया नया Canada में आया था और जब मैं पहले रूम में रुका था ना, वो रूम ऑलरेडी क्लीन नहीं था, इसलिए मैंने कभी एफर्ट भी नहीं करा उसको क्लीन करने का, तो हमेशा वहाँ पे क्लटर रहता था। लेकिन अगर आप एक क्लीन रूम में रह रहे हो ना, आपके माइंड में भी काफ़ी क्लियरिटी रहती है। और मैं रिकमेंड करता हूँ कि भाई आप जहाँ पे भी रहो, आप कन्विंस करो अपने रूममेट्स को, और हमेशा यार अपना जो घर है वो साफ ही रखा करो। अब room tour में प्रोसीड करते हैं, ठीक है। ये हमारा दरवाजा जहाँ से हम अंदर आए, ठीक है। यहाँ पे सबने अपने शूज़ रखे हुए हैं, ठीक है, शू रैक टाइप है ये। यहाँ पे एक ड्रॉअर है जहाँ पे सारा फालतू का मतलब जो एक्स्ट्रा सामान होता है ना वो इन ड्रॉर्स में रखा रहता है, ठीक है। एक उधर स्पीकर रखा हुआ है, एक हमारी चेयर है, ये पता नहीं ऐसी बस चेयर पड़ी हुई है बहुत सदियों की, ठीक है। ये सोफे है, कारपेट है इधर, ठीक है। और ये हमारा जो है किचन एरिया है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। किचन एरिया में और क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड है ना रेंट में, और वो, वो, वो भी सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो ये हमारा सबसे पहले सिंक आया, यहाँ पे हमारी गार्बेज बिन है, यहाँ पे जो है हम वही बर्तन रखते हैं यहाँ पे, और सारे बर्तन ऑर्गेनाइज हैं इन शेल्फ में। ये हमारा जो है रेंज है, इसको रेंज कहते हैं या स्टोव कहते हैं, जो कुछ भी कह लो। यहाँ पे मैंने जो है एक, एक बॉयलर रखा हुआ है, क्योंकि मैं बहुत आलसी हूँ। यहाँ पे मैंने एक एयर फ्रायर रखा हुआ है जिसमें मैं कभी कभार चिकन बना लेता हूँ या कुछ बना लेता हूँ, ठीक है। उधर हमारा आ गया माइक्रोवेव।
यहाँ पे हमारे पास एक ब्रेड का टोस्टर है, यहाँ पे पेपर टॉवल्स रखे हुए हैं, कुछ क्लीन करना हो तो यहाँ पे भी कुछ जो है क्लॉथ रखे हुए हैं, ठीक है। बाकी हमारा सारा सामान जो है इस पेंट्री में ऑर्गेनाइज रहता है। वैसे जितनी मेन ग्रोसरी होती है वो सारी इस पेंट्री में ऑर्गेनाइज रहती है और बाकी एक्स्ट्रा सामान जो है यहाँ पे रखा ही होता है, यहाँ बर्तन वर्तन रखे होते हैं सारे। तो पेंट्री भी मैं आपको दिखाई देता हूँ। कुछ इस टाइप का जो है हमारा, देखो जैसे सारा सामान रखा रहता है, यहाँ प्रोटीन है, बाकी ब्रेड रखी है और बाकी सारी चीज़ें रखी हैं, ठीक है। पेंट्री के साथ ही है भाई हमारी फ्रिज। फ्रिज बिल्कुल बेसिक सी फ्रिज है, ठीक है। यहाँ पे मोस्टली बेसमेंट्स में ऐसी फ्रिज लगाते हैं। अब ये फ्रिज जो है इसमें बड़ी मुश्किल से सामान पूरा आता है कभी कभार तो, लेकिन अभी आया हुआ है, सही है, नहीं तो क्योंकि चार लोग रहते हैं ना हम, उसके बारे में भी आगे बताऊंगा मैं आपको। तो सॉसेज रखी हैं, जैसे मेरा टिफिन आया था तो टिफिन मैंने यहाँ पे रखा है। मेरा ऑलमोस्ट टिफिन खत्म होने वाला है, तो पता ही कि मैं खुद कुक करता हूँ। लास्ट वीडियो टिफिन सर्विस के ऊपर थी, वो जरूर चेकआउट कर लेना। बाकी कुछ इस टाइप का जो है फ्रिज है, ऊपर फ्रीजर है। ये हमारा पूरा लिविंग रूम है और आगे है हमारे जो भी रूम्स हैं, ठीक है। सबसे पहले भाई ये जगह, यहाँ पे जो है हमारा हीटिंग यूनिट है। यहाँ पे एक्चुअली तुम्हें पता है हुआ क्या था, तो बेसिकली जो लैंडलॉर्ड है ना, क्योंकि हमने ना इस वाले एरिया में सामान रखा होता है जो कि अलाउड नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे हीटिंग यूनिट होता है, ठीक है, तो वो डेंजरस होता है। तो क्या करा लैंडलॉर्ड ने, यहाँ पे जो है एक लॉक लगा दिया, ठीक है, ताकि हमें खोल ना पाए। लेकिन पता नहीं भाई लॉक का लॉक क्यों लगाया इन्होंने, क्योंकि खुल तो भाई अब भी जाता है। अब I don't know ये क्यों लगा है, लेकिन चलो कोई नहीं, अब आगे बढ़ते हैं। तो ठीक है गाइस, ये रहा हीटिंग यूनिट जहाँ पे एक लॉक लगा हुआ है, ठीक है। ये स्पेशली इन्होंने तोड़ा था बाय the way lock लगाने के लिए, अब पता नहीं मुझे, ठीक है। इस साइड आता है भाई मेरा कमरा और वो है भाई हमारे रूममेट का कमरा। तो यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कि हम टोटल चार लोग रहते हैं BASEMENT में, ठीक है। आ, दो हम इस कमरे में रहते हैं और दो जो है आगे वाले उस कमरे में रहते हैं, ठीक है। चार लोग रहते हैं, रेंट मतलब शेयरिंग में रहते हैं और रेंट भी हमारा शेयर होता है। रेंट में आगे आपको बताऊंगा कितना है, काफ़ी अच्छा रेंट है। और उसके बाद वॉशरूम आगे वो भी आपको दिखाता हूँ। तो चलो यार अब मेरे रूम में एंटर करते हैं। तो कुछ इस टाइप का गाइस मेरा रूम है, ठीक है। यहाँ हमारे क्वीन साइज बेड है, ठीक है। उस साइड मेरी चीज़ें हैं, इस साइड जो मेरा रूममेट है उसकी चीज़ें हैं। यहाँ पे रूममेट का एक पियानो रखा हुआ है और यहाँ पे जो है मेरे रूममेट की क्लोजेट है, ठीक है। मेरी क्लोजेट बाहर है, वही मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे जो है कुछ इस टाइप का पूरा कमरा है, ठीक है। यहाँ पे टीवी है, यहाँ पे मेरे रूममेट का गिटार है और बस यहीं पे ऐसे ही सब कुछ है भाई। यहाँ पे जो है मतलब ये हमारा बेडरूम है। तो कुछ इस टाइप का गाइस हमारा रूम है, ठीक है। ये मेरे रूममेट ही क्लोजेट है, मैं आपको अपनी क्लोजेट दिखा देता हूँ। मेरी क्लोजेट जो है वो लिविंग रूम है। तो ये रहा हमारा लिविंग रूम और मेरी क्लोजेट जो है वो यहाँ पे है, ठीक है। एक और चीज़ की यहाँ पे मैंने अपना स्कूटर रखा हुआ है, जिन लोगों को नहीं पता भाई मेरे पास इलेक्ट्रिक स्कूटर है, वो वाली वीडियो भी तुम देख सकते हो जाके, उसकी मैं वीडियो का लिंक डाल दूंगा। तो ये मेरा क्लोजेट है, ठीक है। यहाँ पे वही सारी जैकेट्स अरेंज हैं, ऊपर जो है अपना वही शर्ट्स हैं, ट्राउजर्स हैं, ठीक है। नीचे हमारे यहाँ पे दो बैग रखे हुए हैं जो कि मैं इंडिया से लेके आया था और इस पे जो टैग लगा हुआ अभी तक एयरपोर्ट वाला, ये कोई नहीं हटाता, I don't know क्यों नहीं हटाता, लेकिन you know memories रहती हैं थोड़ी, तो ये कर देते हैं हम इसको बंद। ये रहा मेरा क्लोजेट, ठीक है। ये रहा अपना रूम जो कि मैंने तुम्हें दिखाई दिया है।
और वहाँ पे जो है अगर तुम्हें थोड़ा पास जाके दिखाऊँ अपना एरिया, तो एक पानी की बोतल मैं हमेशा रखता हूँ, ठीक है। यहाँ पे हमारा गूगल होम है और एक वायरलेस चार्जर है। यहाँ पे थोड़ी मेरी चीज़ें रखी हुई हैं। ये एयर प्योरीफायर है। थोड़ा बाकी मैंने खाने का सामान रखा हुआ है, ड्राई फ्रूट्स और डार्क चॉकलेट रखी हुई है, और नीचे मेरे थोड़े डॉक्यूमेंट्स पड़े हैं, ठीक है। बेसिक बिल्कुल सिंपल चीज़ें हैं। ये रहा हमारा ऐसे रूम है। वैसे आज सैटरडे संडे अभी मतलब अभी वीकेंड चल रहा है तो थोड़ी अभी सफाई मैं भी कर रहा था, और वैसे यूजुअली ऐसे ही रहता है, ऐसे कुछ ज़्यादा गंद नहीं पड़ा होता। तो वीकेंड्स पे हम ड्यूटीज़ डिवाइड कर लेते हैं और पूरा जो है घर क्लीन कर देते हैं। कोई वॉशरूम क्लीन कर देता है, कोई किचन क्लीन कर देता है, कोई मॉप और स्वीप लगा देता है, तो डिवाइड हो जाता है, सबसे जाता है। बस तुम्हें रूममेट अच्छे चाहिए। तो चलो गाइस आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा रूम, ठीक है। ये तो मैंने तुम्हें बता ही दिया इसके बारे में, ठीक है। ये रहा मेरे जो साथ में भाई दो लोग और रहते हैं उनका रूम। मैं यहाँ खोलूंगा नहीं because you know privacy वो है नहीं अभी, लेकिन क्यों खोलना, ठीक है। तो ठीक है, अगर हम इनके रूम के लेफ्ट में आए तो यहाँ पे हमारे लॉन्ड्री बैग्स पड़े रहते हैं, ठीक है। और ये जो रूम मतलब ये जो डोर है ना, ये लैंडलॉर्ड्स के मतलब एंट्री के उस साइड पे खुलता है, ठीक है। ये उनके वहाँ पे खुलता है, तो अगर उनको आना होता है तो वो यहाँ से आ जाते हैं, हमें जाना होता है तो हम यहाँ चले आते हैं। और ये रहा गाइस हमारा वॉशरूम, ठीक है। वॉशरूम में तो दिखाने वाला ऐसा कुछ ज़्यादा खास है नहीं, देख ही सकते हो। ये रहा मैं, ठीक है। ये रहा हमारा सिंक, बाकी यही है यार सब कुछ। बाकी वही शावर लगा हुआ है। तो चलो अब वॉशरूम से बाहर चलते हैं, लिविंग रूम में चलते हैं, उसके बाद मैं आपको आगे की चीज़ें बताऊंगा। तो लिविंग रूम में आ चुका हूँ। अब बात करते हैं भाई रेंट के बारे में और कुछ चीज़ों के बारे में जो कि आपको जिस पे ध्यान देना चाहिए अगर आप एक रूम रेंट कर रहे हो तो, ठीक है। अगर आप नए नए Canada में आए हो या फिर फ्यूचर में Canada आ रहे हो तो उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। नंबर वन कि अगर आपको पैसे बचाने हैं तो हमेशा शेयरिंग में रहो, ठीक है। प्राइवेट रूम लोगे तो वो थोड़ा महंगा आता है। आ, मैं Surrey में रहता हूँ, यहाँ पे रूम के प्राइसेस डिफरेंट हो सकते हैं जहाँ पे आप जाओगे, ठीक है। तो कंपेयर मत करना जब मैं आपको रूम का प्राइस बताऊंगा, लेकिन हमेशा ट्राई करो कि यार आप सस्ता ही ऑप्शन सेलेक्ट करो, क्योंकि मेरे काफी सारे फ्रेंड हैं जो कि शेयरिंग में रहते हैं और वो पे करते हैं अराउंड फाइव हंड्रेड डॉलर या फाइव फिफ्टी डॉलर, ठीक है। मैं पे करता हूँ four hundred dollars for this room, sharing में रहता हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि टू बेडरूम BASEMENT है और हम चार लोग रहते हैं तो हर बंदा जो है फोर हंड्रेड डॉलर्स पे करता है। तो टोटल तुम लगा लो कि ऊपर कितना रेंट जाता है। और ये है, इसमें एक और चीज़ बता दूं कि लॉन्ड्री इंक्लूडेड है, हर चीज़ इंक्लूडेड है, इंटरनेट भी इंक्लूडेड है, लॉन्ड्री भी इंक्लूडेड है, हमें कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना पड़ता, सिर्फ फोर हंड्रेड डॉलर्स और इसमें हर चीज़ इंक्लूडेड है। अब जैसे कि मैंने तुम्हें बताया, मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड हैं जो कि फोर फिफ्टी, फाइव हंड्रेड और इवन फाइव फिफ्टी भी देते हैं शेयरिंग रूम के। ऑल्दो वो BASEMENT थोड़े बहुत मॉडर्न होते हैं, जो नए नए घर बने होते हैं ना, वहाँ पे अगर आप BASEMENT लोगे तो वहाँ पे अराउंड फाइव हंड्रेड ही रहता है रेंट, ठीक है। ये हल्का सा पुराना है, तुम देख सकते हो, थोड़ा ऐसा कुछ मॉडर्न टाइप का नहीं है, इसलिए थोड़ा सस्ता भी है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म में कंपेयर करो सौ डॉलर पर मंथ, और अगर आप बारह महीने के लिए देखो तो बारह सौ डॉलर आप बचा सकते हो अगर आप इस टाइप के किसी BASEMENT में रहते हो, रादर देन फाइंडिंग जो भी आपको मिल रहा है, चाहे महंगा हो सस्ता हो वो ले लिया। उससे अच्छा अगर आप अपनी रिसर्च करके थोड़ा टाइम लगा के सस्ता ऑप्शन ढूंढ लोगे जो कि आपकी नीड्स पूरी कर रहा है, तो I think that's better.
अब एक और चीज़ यार कि रूममेट्स का जो है इन्फ्लुएंस काफ़ी मैटर करता है। मतलब आपको काफ़ी जगह कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ते हैं, ठीक है? बहुत बार जो है कभी कभी लड़ाई भी हो जाती है रूममेट्स के बीच में, तो वहाँ पे आपको देखना है कि आप जहाँ पे रह रहे हो वहाँ पे रूममेट्स जो है किस टाइप के हैं। और एक और चीज़ कि यहाँ पे काफ़ी सारे घरों में जो है सिक्योरिटी डिपॉजिट मांगते हैं, जो कि कम्प्लीटली फाइन है। मेक श्योर अगर आप इंडिया से जो है अपना रूम बुक कर रहे हो तो थोड़ा वेरीफाई कर लेना कि लिस्टिंग करेक्ट है नहीं, क्योंकि काफ़ी सारे स्कैम्स होते हैं कि वो इंडिया में से आपसे सिक्योरिटी डिपॉजिट ले लेंगे। यहाँ पे आप आओगे आपको चलेगा ऐसा कोई घर ही एग्जिस्ट नहीं करता, या फिर घर एग्जिस्ट करता तो जिसको आपने पैसे दिए वो रियल ओनर नहीं था, या फिर अगर वो रियल ओनर था तो भाई आप देखोगे तो वो पिक्चर्स में कुछ अलग दिखा रहा था, यहाँ पे आके कुछ अलग ही हो गया। तो ऐसे काफ़ी सारे जो है स्कैम्स होते हैं, तो उसका थोड़ा ध्यान दे देना अगर आप इंडिया से रूम बुक करके आ रहे हो। अगर आप यहाँ पे रूम बुक कर रहे हो तो कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट लगता है, जैसे मेरे मैंने दिए थे 150 डॉलर्स एज सिक्योरिटी डिपॉजिट और 400 डॉलर्स रेंट पर मंथ। और यार एक और प्रॉब्लम जो कि मैंने बहुत ज़्यादा फेस करी है जब इंडियन लैंडलॉर्ड्स होते हैं वो है प्राइवेसी का इशू। भाई इतने सारे भाई मेरे मेरे फ्रेंड्स हैं ना जो कि रह रहे हैं और वो मुझे बताते हैं कि भाई जो लैंडलॉर्ड हैं, कोई आंटी हैं, वो भाई कभी भी आ जाती हैं बिना दरवाज़ा खटखटाए और आके कुछ भी बोलने लग जाती हैं, या फिर कहती हैं कि भाई ऐसे करो ऐसे करो। बहुत ही ज़्यादा जो है you know commanding वाले टाइप लोग होते हैं, अथॉरिटी वाले कि भाई ऐसे ही चाहिए और यही करो तुम, और तुम इस टाइप से नहीं रह सकते, रात को बारह बजे के बाद ये गाने नहीं बजेंगे, या फिर तुम थोड़ा सा भी लाउडली नहीं बोल सकते इस टाइम के बाद। तो ऐसे बहुत सारे जो है रूल्स और कंडीशंस जो है लोग लगाते हैं यहाँ पे BASEMENT में, जो कि बिल्कुल सही चीज़ नहीं है। और प्राइवेसी जो है भाई तुम्हारी होनी चाहिए, क्योंकि अगर तुम रेंट पे कर रहे हो तो तुम्हारे पास उस जगह का you know ownership हो जाती है। ओनरशिप तो नहीं, लेकिन उस जगह पे तुम्हारा फिर हक हो जाता है ना जब तक तुमने रेंट पे करा है। तो प्राइवेसी यहाँ पे जो है, प्राइवेसी को इंडियन लैंडलॉर्ड जो है वो सही से नहीं लेते। हमारा तो बिल्कुल सही है, हमारे यहाँ जो है कोई डिस्टर्ब नहीं करते लैंडलॉर्ड। अगर कुछ बोलना होता है, उनको कुछ काम होता है वो तभी आते हैं, उसके अलावा वो बिल्कुल बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करते कभी, मतलब बहुत ही रेयरली आते हैं। अब यार एक बैड न्यूज़ भी मैं आपको देता हूँ जो कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताई थी, वो ये है कि अब मैं ये BASEMENT जो है छोड़ रहा हूँ, क्योंकि ओनर को कुछ रिनोवेशन करवानी, क्योंकि तुम्हें पता है BASEMENT थोड़ी पुरानी हो गई है, तो इसलिए वो कह रहे हैं कि भाई रिनोवेशन करानी पड़ेगी, तो इसलिए तुम्हें छोड़ के जाना पड़ेगा। एक महीने का उन्होंने हमें पहले बता दिया था, तो उसमें ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। और वो कह रहे हैं कि एक बार रिनोवेशन खत्म हो जाती है तो तुम वापस भी आ सकते हो, लेकिन फिर कौन ही वापस आए, क्योंकि अगर एक डेढ़ महीना हम कहीं और रह रहे हैं तो वहीं पर सेट हो जाएंगे, क्योंकि you know कहीं जाने में पूरा अपना सामान लेके जाओ, फिर एक महीने बाद फिर से वापस आओ, उसमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। तो इसलिए हम परमानेंटली अब मैं कोई और ऑप्शन फाइंड कर रहा हूँ। मेरा बजट अब भी कमी है, मेरा है कि फोर हंड्रेड से फोर फिफ्टी के बीच में कोई अच्छी BASEMENT मिल जाए, शेयरिंग में ही तो अच्छा रहेगा। बाकी let's see कैसी BASEMENT मिलती है, कैसा सब सीन होता है। और मैं फर्स्ट मई से स्विच कर रहा हूँ, नई BASEMENT ढूंढ रहा हूँ। अभी जो है अप्रैल चल रहा है और let's see कैसा मिलता है। तो बाकी यार I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मुझसे कनेक्ट होना है तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो। बाकी यार मैंने international students के लिए और जो लोग Canada आ रहे हैं उनके लिए काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेशनल वीडियोस बनाई हुई हैं, जो कि आप मेरे चैनल पे आके चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे आपको मिल रही होगी video one day in my life, और यहाँ पे आपको वीडियो मिल रही होगी how to get an iPhone fourteen for free. ठीक है, कोई क्लिक बेट नहीं है, जाके वीडियोस चेकआउट कर लो, दोनों बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस है। This was Samarjeet signing off.